दूंगरपुर जिले में जैन नविवक मंडल की ओर से आज से शहर के लक्षमन मैदान में चार दिवसीय जैन क्रिकेट प्रीमियर लीग की शुरुआत हुई नगर प्रिशद के सभापती अमरितलाल कलासुआ ने प्रतियोगिता का आगास किया प्रतियोगिता में जैन समाज की आठ टीमें हिस्सा ले रही है रोज दो टीमों के बीच मैच खेला जाएगा 26 दिसंबर को क्रिकेट प्रतियोगिता का फाइनल मैच होगा दुंगरपुर शहर के लक्षमन मैदान में आयोजित जैन प्रीमियर लीग के उद्घाटन समारोग के मुख्य अतिथी नगर सभापती अमरित कलासुआ थे इस मौके पर कलासुआ ने कहा कि जीवन में खेल सबस जरूरी है इससे व्यक्ति का जीवन स्वस्थ रहता है समाज की ओर से इस तरह के आयोजन होने चाहिए जिससे समाज में मेल मिलाप बढ़ता है और एक जुपता आती है उपसभापती सुदर्शन जैन ने कहा कि जैन समाज की ओर से हर साल इस तरह की प्रतियोगिताएं आयोजित होती है ताकि बच्चे कुछ सिख सके मंच पर जैन नव्युवक मंडल के अध्यक्ष सिधार्थ महता, सचिव नरेश जैन कोशाध्यक्ष शैलेश महता, रमेश जैन मौजूद थे कार्यक्रम के उधगाटन में कराटे क्लास की बालिकाओं ने कोच विपिन के नेत्रित्व में कराटो का प्रदर्शन किया क्रिकेट प्रीमियर लीग का उधगाटन मैच पार्शवनात क्लब वनेमिनात क्लब के बीच खेला जा रहा है प्रत्येक मैच 20 से 20 ओवर का खेला जाएगा, जिसमें खिलाडी बेटिंग, बोलिंग वफील्डिंग में अपनी प्रतिभा दिखाएंगे 26 दिसंबर को फाइनल मैच के साथ प्रतियोगिता का समापन होगा, जिसमें विजेता टीम के साथ मैन आफ द सीरीज, मैन आफ द मैच के इनाम भी डिये जाएंगे डियोरो रिपोर्ट सपना शर्मा, वागर संदेश, डूंगरपुर अट्ची पटिवी जेंगे आ भीज में थे रप्याँ